हेलो एवरीवन वेलकम टू सांटीस किचिन और वी लॉग्स आज मैं बना रही हूं मुंबई स्टाइल अंडा बुर्जी जिसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगते हैं और इसको आप ब्रेकफास्ट में एवनिंग स्नैक में खा सकते हैं तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंन ज्यादा कर सकते हैं जितना आपको पसंद हो और हम थोड़ा सा मक्षन को भी पिगला लेंगे और यहाँ पे मैंने तीन बड़े प्याज को चोटा-चोटा काट के लिया है तो प्याज हम इसमें डाल लेंगे और प्याज को बटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे फ्लेम हम हाई रखेंगे और इसको सिर्फ एक से दो मिनट के लिए सौटे करेंगे आप देख सकते हैं हलका सा प्याज का कलर जो है वो चेंच हो गया है अब यहाँ पे मैंने तीन पड़े टमाटर लिये हैं और इनको हम दाल देंगे अगर टमाटर अच्छे लाल हो तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि अंडा भूजी का कलर काफी अच्छा आता है तो अब हम इसको भी थोड़ा सा इसमें पका लेंगे और साथी में हम इसमें नमक डालेंगे तो नमक मैंने यहाँ पे डेर चमच जाला है छोटा चमच आप अ और साथी में एक बड़ा चमच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे अब मसालों के साथ प्याज और टमाटर को पकाएंगे फ्लेम को हाई पे ही रखेंगे दो से तीन मिनट तक इसको हम अच्छे से पका लेंगे और इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे दो से तीन मिनट के बाद अब हम इसमें आधा कप गरम पानी डालेंगे क्योंकि हमें जो टमाटर है उनको अच्छे से गलाना भी है तो गरम पानी डालने से जो टमाटर है वो अच्छे से गल जाते हैं और साथी में इसमें एक बड़ा चमच पावभाजी मसाला डालेंगे और अब हम इस मसाले को मीडियम टू लो फ्लेम करके अच्छे से भून लेंगे इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे और जित्ती देर में ये हमारा मसाला भून रहा है उत्ती देर में हम जो अंडे हैं उनको भी फेट के तयार कर लेंगे इसको बीच बीच में देखते रहेगा मसाला जल ना जाए और यहाँ पर मैंने छे अंडे लिए हैं मैंने यहाँ पर देसी अंडे लिए हैं आप कोई भी अंडे यूज कर सकते हैं यहाँ पर अब हम अंडों को तोड़ लेंगे और फिर हम उनको अच्छे से फेट लेंगे आप जितना अच्छे से फेटेंगे अंडा भुर्ची उतनी ही अच्छी बनेगी तो इस तरीके से हम 6 के 6 अंडे जो है उनको तोड़ लेंगे और एक विसकर की हेल्प से इसको अच्छे से बीट कर लेंगे अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर हो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं नहीं तो आप इसी तरीके से विसकर से अच्छे से बीट कर सकते हैं अब देख सकते हैं उति देर में मसाला के तैयार हो गया है। आप जाए तो लॉपे भी रख सकते हैं और इसको हम चितना ये अच्छे से से स्क्राप करते रहेंगे साइट से पर इस से चलाते रहेंगे। साइट सच्छे से स्क्राप करते रहेगा नई तो जो अंडा है वो साइट में पैन में चिपक जाएगा और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे इसी तरीके से पकाते रहेंगे आप अंडा पुर्ची को किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं लाइक ब्रेट के साथ ब्रेट सेक के या फिर पाओ के साथ लाइक मुंबई में तो इसको जाद तर पाओ के साथ ही सर्फ किया जाता है और आप पराठे के साथ भी खा सकते हैं डैली में तो ज्यादा तर पराठे के साथ ही खाई जाती है लाइक वीकेंड पे सुभा आप पराठे बना के साथ में अंडा पुर् प्रेशली कटा हुआ हराधनिया डाल दिया है और आप इसमें चाहे तो ऐसे भी सर्व कर सकते हैं चाहे तो इसे थोड़ी दिर और पका सकते हैं जिससे इसका मॉइस्च्चर जो है थोड़ा और कम हो जाएगा तो आपको जिस तरीके की पसंद हो आप उस तरीके की अंडा प्रेशली कर दें और थोड़ी खिली खिली बने अभी आप देख सकते हैं कि थोड़ा यह उत्ती खिली खिली नहीं लग रही है तो एक दो मिनट में यह अच्छे से खिल जाएगी और इसका टेक्स्चर देख सकते हैं कितना अच्छा है अब यहां पर फ्लेम को बंद करें आप चाहें तो पाउबी सेक सकते हैं पड़ मैं ब्रेड के साथ सर्व कर रही हूँ तो इस तरीके से हम ब्रेड को दोनों तरफ से लोड़नों तरफ से लोडु मीडियम फ्लेम पे अच्छे से शेक लेंगे एक ब्रेड मैंने ऐसे सेक लिए है दूसरी ब्रेड के लिए मैंने सेम बटर लिया है और बटर के उपर मैंने थोड़ा सा पावभाजी मसाला डाला है और इसको हम अच्छे से पूरे तवे पे स्प्रेड कर लेंगे और सेम हम यहाँ पर भी एक ब्रेटा को हां में कट करके तोरो तरफ से अच्चे से जिए लेंगे ब्रेट को घुटा क्रिस्पी और क्रंची पर लेंगे तो हमारी ब्रेट भी तैयार है और अड़ा बुर्जी भी त्यार है हम इसकी प्लेटिंग करेंगे तो एक पन में हम पहले अड़ा बुर्जी निकाल लेंगे और साथी में हम ब्रेट भी सर्फ करेंगे और इसको हम गार्णिश करेंगे थोड़े से बटर और हरे धनिये के साथ अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजेगा ना अच्छा लगा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब इट और आगे ऐसे ही मिलेंगे दूसरी वीडियो में तब तक के लिए बबाए टेक क्यार जल्दी मिलते हैं थैंक्स वर वाचिंग